अगर आप भी पंजाब और महाराश्ट्र को ओपरेटिव बैंक की ग्रहाख है तो अगले 6 महीने तक आपको परिशानी हो सकती है दरसल रिजर्ज दांक ओफ इंडिया ने पंजाब और महाराश्ट्र को ओपरेटिव बैंक पर कई तरह की पावन्दी अलगा दी है RBI ने ये कारवाई Banking Regulation Act 1949 के Section 35A के तहट की है रिजर्ज बैंक ने आदेश दिया है कि बैंक में सेविंग खाता रखने बाले अपने अकाउंट से हर दिन सिर्फ 1000 रुपे ही निकाल पाएंगे ये प्रतिबंद Current Account और Deposit Account पर भी लागू होता है इसके बाद से कई जगाओं पर बैंक की ब्रांच में लोगों की भीड बढ़ने लगी है इस बैंक का ओफिस मुंबई में है रिजर्ज बैंक ने इसके साथ ही लोन और Deposit पर भी रोक लगा दी बैंक ने ये प्रतिबंद 23 स्टमबर से अगले 6 महीने तक लगाया है डिपॉजट अकाउंट नहीं को सकेगा इसके अलावा बैंक के नए लोन जारी करने पर भी पाबंदी लग चुकी है और यहीं नहीं बलकि बैंक के ग्रहाग अगले 6 महीने तक 1000 रुपे से ज्यादा पैसे नहीं निकाल पाएंगे बहराल RBI के निर्देश के बाद बैंक के अलग-अलग ब्रांच से ग्रहागों के हंगामे की खबरें आने लगी है सोशल मीडिया पर लगतार बैंक के अलग-अलग ब्रांच से हंगामे की वीडियो जोरो शोरो से शेयर हो रही है आप देख सकते हैं वीडियो में कि कितना ज़ाद गहरा धका लगा है लोगों को हालात सामान्य नहीं दिखाई दे रहे सोशल मीडिया पर लगतार इस तरह के वीडियो शेर हो रहे हैं जहां साफ तोर पर लोगों को हैरान परिश्चान देखा जा सकता है इस पर आपको बता दें कि RBI ने क्या कहा है दैसार केंडरी बैंक के मुख्यत महा प्रवंदग योगेश दयाल ने कहा है कि RBI निर्देशों के अनुसार जमा करता बैंक में अपने सेविंग करंट या अन्य किसी खाते में से 1000 रुपे से ज्यादा रुपे नहीं निकाह सकता PMC बैंक पर RBI के अग्रिम मंजूरी के बिना लोन और अग्रिम धनवराश्टी देने या रिन्यू करने किसी भी प्रकार का निवेश करने फ्रेश डिपॉजिट स्विकार करने आदी से रोक लगा दी गई है हाला कि RBI इन दिश और निर्देशों में स्थिती के हिसाब से संशोधन भी कर सकता है यानि कि अगले 6 महीने तक ऐसी पाबंदिय लग चुकी है लेकि अगर RBI चाहेगा तो इन 6 महीनों में कुछ न कुछ संशोधन भी जरूर होगा यहाँ पर एक बड़ा सवाल है कि क्या लाइसेंस भी रद हुआ है बैंक का लाइसेंस भी कैंसल हुआ है बता दें कि RBI कि इस कठोर पैसले के बाद ये भी कयास लगाए जाने लगे कि पंजाब और महारास्ट्र को ऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस कैंसल कर दिया गया है हाले कि RBI की ओर से संबन्द में स्थिपीस पष्ट की गई केंदरी बैंक की ओर से जारी बयान में कहा गया कि इन पाबंदियों से ये नहीं समझा जाना चाहिए कि RBI ने PMC बैंक का बाइंकिंग लाइसेंस जो है उसे कैंसल कर दिया है बैंक के लाइसेंस रद नहीं हुआ है RBI का कहना है कि बैंक अगले नोटेस ये अदिशन निर्देश तक पाबंदियों के साथ कारुबार कर सकता है इस पूरे प्रकरण पर बंजार वेंट महाराश्य को ओपरेटिव बैंक के MD जॉय थॉमस का बयान भी आ चुका है थॉमस ने कहा है कि हमें RBI के नियमों के उलंगन का खेद है इस वज़ा से 6 महीने तक हमारे ग्राकों को मुश्किलों का सामना करना पर सकता है बतौर MD मैं इसकी जिम्मेदारी लेता हूं इसके साथ ही सभी जमकरताओं को ये सुनिश्चित करता हूं कि 6 महीने से पहले हम अपनी कमियों को सुधार लेंगे तो यहां पर हम कहना चाहेंगे कि जिन लोगों का इस बैंक में अकाउंट है अगर वो हताश हो चुके हैं तो आपके पास एक आशक के किरण है क्योंकि अगले 6 महीने में अगर बैंक की जो पाबन्या लगी है बैंक पर आरबिया चाहेगा तो इन में कुछ संशोधन जरूर हो सकता है फिलाल इस मामले से जो भी जोड़ी हुई अपडेट आपके पास आनी होगी वो हमारी चानल के महादम से पहुँच जाएगी तो आला में जोगत दीजिए नमस्काव